बिहार के अधिकतर जिलों में अब लोगों को सुबह शाम ठंड महसूस होने लगी है। पछुआ हवाओं के प्रभाव से मौसम में तेजी से बदलाव हो रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक बिहार में अगले तीन से चार दिन तक मौसम में कोई खास परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। राज्य में पिछले 24 घंटे में सबसे कम तापमान 17.2 डिग्री सेल्सियस कैमूर का दर्ज किया गया। हालांकि 10 नवंबर से पारा और ज़्यादा नीचे गिरेगा, जिससे ठंड और ज़्यादा बढ़ेगी। मौसम विभाग की ओर से कहा गया है कि अगले तीन से चार दिन तक प्रदेश का अधिकतम तापमान 31 से 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। वहीं न्यूनतम तापमान 16 से 21 डिग्री सेल्सियस तक रहने की संभावना व्यक्त की गई है। पटना समेत प्रदेश भर में पछुआ के प्रभाव धीमी गति से जारी है। सुबह और शाम के तापमान कम हो रहे हैं, जबकि दोपहर में आसमान साफ होने से धूप खिली रहती है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान के बीच अंतर बढ़ने से शाम में सूरज ढलते ही ठंड का एहसास होने लगता है। पिछले 24 घंटे के दौरान 25 जिलों के न्यूनतम तापमान में 1 से 2 डिग्री तक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। इसमें पटना 19.6 डिग्री, गया 17.4 डिग्री, औरंगाबाद 17.9 डिग्री, कैमूर 17.4 डिग्री, वहीं वैशाली में 19.5 डिग्री, मोतिहारी 19 डिग्री, बांका 17.3 डिग्री, भागलपुर का न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इसके अलावा अन्य जिलों के न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पटना में पिछले कुछ दिनों से दोपहर के समय उमस भरी गर्मी लोगों को परेशान कर रही है। आज पटना में पूरे दिन कड़ी धूप निकली रहेगी। सूर्योदय का समय सुबह पाँच बज के अड़तालीस मिनट पे हुआ और सूर्यास्त शाम में पाँच बज के पच्चीस मिनट पे होगा। सुबह का तापमान 24 डिग्री रहेगा, दोपहर का तापमान 32 डिग्री सेल्सियस रहने का पूर्वानुमान है। वहीं 8 किलोमीटर पर आवर की हवा की गति के साथ आर्द्रता लगभग 45% रहेगी। रात में पटना का तापमान 22 डिग्री सेल्सियस और हवा की 7 किलोमीटर पर आवर रफ्तार से चलेगी। अधिकतम तापमान 35 डिग्री तो न्यूनतम 27 डिग्री रहने की संभावना है। अगले एक हफ्ते तक मौसम ऐसा ही बने रहने की उम्मीद जताई जा रही है। एक बार फिर से बता दें कि बिहार के अधिकतर जिलों में अब लोगों को सुबह शाम ठंड महसूस होने लगी है। पछुआ हवाओं के प्रभाव से मौसम में तेजी से बदलाव हो रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक बिहार में अगले तीन से चार दिनों तक मौसम में कोई खास परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। राज्य में पिछले 24 घंटे में सबसे कम तापमान 17.2 डिग्री सेल्सियस कैमूर का दर्ज किया गया। हालांकि 10 नवंबर से पारा और ज़्यादा नीचे गिरेगा, जिससे ठंड और ज़्यादा बढ़ेगी। मौसम विभाग की ओर से कहा गया है कि अगले तीन से चार दिन तक प्रदेश का अधिकतम तापमान 31 से 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। वहीं न्यूनतम तापमान 16 से 21 डिग्री सेल्सियस तक रहने की संभावना व्यक्त की गई है। पटना समेत प्रदेश भर में पछुआ की प्रवाह धीमी गति से जारी है। सुबह और शाम के तापमान कम हो रहे हैं, जबकि दोपहर में आसमान साफ होने से धूप खिली रहती है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान के बीच अंतर बढ़ने से शाम में सूरज ढलते ही ठंड का एहसास होने लगता है।